तो नमस्कार स्टूडेंट, आज की जो मैं वीडियो में लेकर के आया हूँ, ये हमारे पास जितने भी सारे मोबाइल फ़ोन आते हैं तो मोबाइल फ़ोन में रिपेयरिंग करने का तरीका क्या होता है या मोबाइल फ़ोन रिपेयरिंग करने का कॉन्सेप्ट क्या होता है, इसके ऊपर मैं वीडियो लेकर के आया हूँ। हमारे पास कोई भी कस्टमर आता है मोबाइल फ़ोन ठीक कराने के लिए या मोबाइल फ़ोन रिपेयरिंग करने के लिए या मोबाइल फ़ोन में कोई भी काम करने के लिए या सॉफ्टवेयर में रिपेयरिंग करने के लिए, तो मैं आप लोगों के लिए सॉफ्टवेयर के ऊपर मैंने वीडियो बहुत अच्छा से लेकर गया हूँ और सारी चीज़ों के बारे में मैंने एक एक करके वीडियो स्टेप बाय स्टेप आपको वीडियो दिया है। इसमें से हमारे बहुत ऐसे स्टूडेंट हैं जिन लोगों ने हमको कमेंट किया है कि सर मुझे मैसेज तक किया है कि सर मैं वीडियो के माध्यम से बहुत अच्छा सीख रहा हूँ, या बहुत ऐसे लोग हैं जिन लोगों ने डोंगल के लिए मुझे पर ऑफर किया हुआ है कि सर आप मुझे को डोंगल दे दीजिए या मुझे डोंगल भेज दीजिए। वो डोंगल समझ लीजिए कम से कम मैंने इस वीडियो के माध्यम से कम से कम 25 से 30 बच्चों ने डोंगल मंगाया होगा और वो आज वो खुद मोबाइल फ़ोन में लॉक खोल रहे हैं या मोबाइल फ़ोन में सॉफ्टवेयर कर रहे हैं, तो कह रहे हैं सर मेरे पास बड़ा छोटा मोटा काम आता है तो मुझे परेशानी नहीं होती और मैं सॉफ्टवेयर का काम बहुत अच्छे से कर रहा हूँ। और इसमें तो बहुत ऐसे स्टूडेंट हैं या जो दूर के रहने वाले हैं, उन लोगों ने मुझे डिमांड ये भी किया हुआ है कि सर आप मेरे पास डोंगल भेज दीजिए, लेकिन कैश ऑन डिलीवरी भेज दीजिए। तो सर मेरे पास ऐसा कोई ऑप्शन नहीं है या कि मैं आपको कोई कैश ऑन डिलीवरी भेज सकूं, या आप ऐसी कोई भी मेरे पास फैसिलिटी नहीं है, तो प्लीज़ आप ऐसा कोई भी रिक्वेस्ट ना करें कि आप कैश ऑन डिलीवरी के लिए बोलें। अगर रही ट्रस्ट की बात है, अगर विश्वास नहीं है तो फिर आप मत लीजिए, कहीं से भी लीजिए, लेकिन अगर हल्का सा भी अगर ट्रस्ट है, फेथ है, इतने दिन से आप समझ रहे हैं, तो सारी चीज़ों को इतना बात आप ज़रूर आप रखिए कि आपको जो भी चीज़ मिलेगी श्योर एंड प्योर मिलेगी। अगर कोई भी प्रॉब्लम, कोई भी दिक्कत आएगी तो हमारे तरफ से आपको सपोर्ट मिलेगा या हमारी टीम आपको सपोर्ट मिलेगी। <coughs> अगर मैं किसी कारणवश अगर फ़ोन नहीं उठा पाता या मैं क्लास में बिजी हूँ या किसी चक्कर में, तो हमारी टीम आपको ज़रूर आपको हेल्प करेगी। और आपको अगर कोई चीज़ मिलती है, उसमें कोई परेशानी आती है, कोई दिक्कत आती है, तो पैसों को लेकर के भाई आप बिल्कुल टेंशन मत लीजिए और आपका कोई नुकसान नहीं होगा, क्योंकि मेरे ज़िंदगी में इतना साल मुझे काम करते करते हो गया, मैंने आज तक कभी किसी के ज़िंदगी में नुकसान करके अपना कोई मैंने काम नहीं किया है या अपना कोई अपना मेरा ऐसा कोई विजन या ऐसा कोई मेरा तरीका नहीं रहा है। तो आप इस चीज़ को ज़रूर विश्वास रखिए कि कोई भी प्रॉब्लम, कोई भी समस्या आती है तो आपको हेल्प ज़रूर मिलेगी और आपकी समस्या का समाधान होगा। और जो वीडियो के माध्यम से जितना सब लोग सीख रहे हैं तो उसको अमल भी ज़रूर करें। और अगर आप मोबाइल फ़ोन रिपेयरिंग की कंप्लीट ट्रेनिंग लेना चाहते हैं तो आप ट्रेनिंग सेंटर को ज्वाइन कर सकते हैं। यहाँ पर मात्र 45 दिन का कोर्स है, 45 दिन के अंदर पूरा हार्डवेयर सॉफ्टवेयर बेसिक लेवल से लेकर एडवांस लेवल तक की कंप्लीट ट्रेनिंग दी जाएगी। आज दोस्तों मैं आपको बताना चाहता हूं कि बहुत ऐसे लोग हैं जो हम लोगों को एक मैसेज किया है, मुझे कॉल किया है कि सर हम सॉफ्टवेयर का जो काम कर रहे हैं तो सॉफ्टवेयर काम करने के लिए हमारे पास क्या सिस्टम होना चाहिए, क्या रिक्वायरमेंट होनी चाहिए, क्या क्या चीज़ें हमारे पास होनी चाहिए जिससे हम अपने सिस्टम को यूज कर सकें और सॉफ्टवेयर के लिए काम कर सकें, हमको काम करने में कोई प्रॉब्लम ना आए। तो सबसे पहली बात आज मैं आपको वीडियो जो देने वाला हूं, सिस्टम, सिस्टम कह सकते हैं, PC कह सकते हैं, या आप लैपटॉप कह सकते हैं। रिक्वायरमेंट मतलब आपको क्या-क्या रिक्वायरमेंट होने वाला है, सिस्टम की रिक्वायरमेंट क्या होने वाली है, PC की रिक्वायरमेंट क्या होने वाली है, आपके पास क्या-क्या होना चाहिए, कॉन्फ़िगरेशन क्या होनी चाहिए, ये सब चीज़ों के बारे में आपको बताने वाला हूँ। <coughs> आपके पास पहली बात तो क्या है, आप अपने लिए जो भी Software के लिए जो भी आप लेंगे, सिस्टम लेंगे, लैपटॉप लेंगे या कोई भी चीज़ अगर आप लेंगे, तो इस बात का आप ज़रूर ध्यान रखेंगे, आपका जो सिस्टम होना चाहिए वो कम से कम I three होना चाहिए। आज की रेंज में अगर देखा जाए, काम तो आप डुअल कोर से भी कर सकते हैं, लेकिन आपके सिस्टम में क्या होना चाहिए, I three होना चाहिए, और कम से कम आपका नहीं होना चाहिए तो थर्ड जनरेशन से ऊपर होना चाहिए। आपका प्रोसेसर क्या होना चाहिए, I three होना चाहिए, उसमें थर्ड जनरेशन होना चाहिए। और हम इसको चेक करना भी बता देंगे कि हमारे सिस्टम की कॉन्फ़िगरेशन क्या है, इस कॉन्फ़िगरेशन को कैसे चेक किया जाता है, कॉन्फ़िगरेशन को चेक करने का तरीका क्या है, इसके भी मैं आपको वीडियो आपको बता दूंगा। तो हमारे पास I three होना चाहिए, थर्ड जनरेशन का होना चाहिए, पहली चीज़। दूसरी चीज़, जब हमारे पास I three third generation का होगा तो उसके बाद हमारे पास अगली चीज़ आती है RAM. हमारे पास जो RAM होनी चाहिए कम से कम चार जी बी का RAM होना चाहिए। RAM कितना होना चाहिए, चार जी बी का RAM होना चाहिए। तो हम जो भी Software रिपेयरिंग करेंगे या Software का कोई भी काम करेंगे तो हमारे पास जो RAM होना चाहिए वो कितना होना चाहिए, चार जी बी। RAM का जो बेसिक रिक्वायरमेंट है वो कितना होना चाहिए, चार जी बी का RAM होना चाहिए। तो I three system होना चाहिए, थर्ड जनरेशन होना चाहिए, I three से ऊपर हो आपका, आई फाइव हो, आई सेवन हो, आई टेन हो, तो इससे ऊपर है कितना बेहतर है, अच्छी बात है, लेकिन आपको मिनिमम सर जी कितना होना चाहिए Software करने के लिए, I three कॉन्फ़िगरेशन का होना चाहिए। दूसरी बात क्या, RAM कितने होना चाहिए, चार जी बी RAM होनी चाहिए। अब बात आती है तीसरी चीज, आपके बाद आती है HARDISK की। <coughs> हमारे सिस्टम के अंदर जो HARDISK लगी होती है वो HARDISK का मतलब एच डी डी जो लगी होनी चाहिए वो कम से कम ढाई सौ जी बी से ऊपर होना चाहिए। कितना होना चाहिए, ढाई सौ जी बी से ऊपर होना चाहिए। यह मैं और स्टूडेंट के लिए उनके लिए कहना चाहूँगा कि जो ढाई सौ जी बी का अगर आप यूज कर रहे हैं तो आप उसमें एस एस डी यूज करें।
HARDISK की जगह पर आप अपने सिस्टम में एसएसडी का यूज करें, जिससे आपके सिस्टम की स्पीड सुपर फास्ट हो जाएगी। तो जब सिस्टम की स्पीड सुपर फास्ट होगी तो आपका कंप्यूटर अच्छा चलेगा और आपको Software करने में कोई प्रॉब्लम नहीं आएगी, आपको फास्ट मिलेगा। क्योंकि हमारे Software करने के लिए, Software रिपेयरिंग करने के लिए समझ लीजिए स्पीड सुपर फास्ट होनी चाहिए। जितनी स्पीड सुपर फास्ट है उतना काम करने में आपको मजा आएगा और आपका मोबाइल फ़ोन भी जल्दी ठीक होगा। कई बार ऐसा होता है कि फ्लैशिंग करने पर हमारा मोबाइल फ़ोन रुक जाता है या हमारा सिस्टम हैंग हो जाता है, स्लो हो जाता है या परफॉर्मेंस डाउन हो जाती है। तो उसका सबसे बड़ा रीजन यही रहता है कि उसका स्पीड स्लो पड़ जाता है। तो हमारी ये तीन चीज़ें ऐसी हैं जो हमारी सिस्टम की स्पीड को बढ़ाती हैं। <coughs> पहली चीज़ आई थ्री, RAM, दूसरी चीज़ उसके अंदर HARDISK। अब HARDISK में क्या लगा होना चाहिए? एसएसडी लगा होना चाहिए। अगर एसएसडी लगा होगा तो एसएसडी से क्या होगा, आपके सिस्टम की स्पीड फास्ट हो जाएगी और परफॉर्मेंस आपको अच्छी मिलेगी। तो ये दोस्तों, उसके बाद Software करने के लिए Software करने के लिए आपको जो चौथी रिक्वायरमेंट आती है, जो फोर्थ रिक्वायरमेंट आती है, वो होती है तुम्हारी Data Cable. आपको Software करने के लिए जो Data Cable है ये ओरिजिनल Data Cable होनी चाहिए। कैसे होनी चाहिए? ओरिजिनल Data Cable होनी चाहिए जो हैंडसेट में यूज होती है। ओरिजिनल Data Cable के लिए आप दो तरीके के Data Cable का इस्तेमाल कर सकते हैं, एक तो नॉर्मल वाली, दूसरी टाइप सी। तो सबसे पहली बात आपके पास Data Cable होनी चाहिए। जैसे आप अगर आप देखेंगे तो एक हमारे पास ये ओरिजिनल Data Cable है, ये हमारी वी एट Data Cable है ये, और दूसरी हमारी जो Data Cable आती है टाइप सी। तो दो तरह के Data Cable होने चाहिए, टाइप सी टाइप के होने चाहिए और वी एट Data Cable होनी चाहिए। तो तीन दो तरह के Data Cable होने चाहिए। एक और Data Cable हमारे पास होनी चाहिए आईफोन की। तो हमारे पास तीन तरह के Data Cable होना चाहिए। अगर आपके पास मान लिया Data Cable आपके पास नहीं है या आप Data Cable नहीं यूज कर रहे हैं, तो उसके लिए एक चीज़ और मैं आपको बताना चाहता हूँ। Data Cable की जगह पर एक सब्स्टिट्यूट में आप यूज कर सकते हैं। उसके लिए मैं आपके लिए कहना चाहूँगा, जितने भी आते हैं, जैसे मैं आपको दिखाता हूँ, ये हमारे पास आईफोन की Data Cable है, ये ओरिजिनल होती है जो फॉक्सकॉन कंपनी की आती है, इसको हम लोग यूज करते हैं। तो ओरिजिनल Data Cable होनी चाहिए, नॉर्मल, टाइप सी और आईफोन, तीन तरह के Data Cable होने चाहिए। अगर आप Data Cable नहीं रखते तो Data Cable न रखने के बाद आप यूज कर सकते हैं बूट केबल।
इसे हम लोग बोलते हैं multi boot cable. Multi boot cable आती है, इसे भी हम लोग यूज कर सकते हैं। मैं आपको इसका फ़ोटो नेट पे अभी दिखा देता हूँ। तो ये मल्टी बूट केबल होना चाहिए। ये साढ़े तीन सौ, चार सौ, पाँच सौ रुपये की आती है। इसके माध्यम से जो भी मोबाइल फ़ोन आते हैं सारे मोबाइल फ़ोन को हम लोग आसानी से कनेक्ट कर सकते हैं। तो ये हमारे पास मल्टी बूट केबल होनी चाहिए। दिखाता हूँ मल्टी बूट केबल हमारी कैसी होती है और मल्टी बूट केबल का कैसे दिखती है। अगर आप सिस्टम पे जाएंगे, गूगल ओपन करेंगे, गूगल ओपन करने के बाद इसमें टाइप करेंगे multi boot multi boot cable. अगर आप डालेंगे तो इसमें इमेज पे क्लिक करेंगे तो इस तरीके से मल्टी बूट केबल आती है। ये देखिए, इसकी फ़ोटो की बात करेंगे, ये आपकी बूट केबल इस तरीके से दिखती है। ये मल्टी बूट केबल होती है। इस बूट केबल को आप यूज़ करेंगे। यूज़ करने के बाद अगर आप बात करते हैं तो इसमें से ये वाला ऑप्शन आता है। इसमें टाइप सी का साथ में कन्वर्टर भी आता है। ये तुम्हारी यूएसबी होती है और इसको हम अपने कंप्यूटर पर लगा देते हैं। कंप्यूटर पर लगाने के बाद फिर यहाँ से हम मोबाइल फ़ोन कनेक्ट करते हैं। इसमें ईडीएल में कनेक्ट करने का ऑप्शन अलग होता है, एसपीडी मीडियाटेक को कनेक्ट करने का ऑप्शन अलग होता है, सैमसंग को कनेक्ट करने का ऑप्शन अलग होता है, क्वालिकॉम को कनेक्ट करने का ऑप्शन अलग होता है। तो ऐसे ऐसे इसके अंदर मल्टी बूट केबल ऑप्शन है, जिस फीचर को हम लोग यूज करते हैं और इसके माध्यम से मोबाइल फ़ोन में Software रिपेयरिंग करते हैं। Software में रिपेयरिंग करने के लिए एक बहुत बेहतर चीज़ है और ये अच्छा काम करती है, तो हम लोग इसको क्या करेंगे, यूज करेंगे। चलिए अब मैं आपको आगे बताता हूँ। तो हमारे पास जो मैंने आपको दिखाया कि मल्टी बूट केबल होती है, वो हमारी मल्टी बूट केबल कैसे दिखती है। तो मल्टी बूट केबल होनी चाहिए। मल्टी बूट केबल के बाद फिर अगला ऑप्शन आता है आपके पास होना चाहिए Software Tools. क्या होना चाहिए? Software टूल होना चाहिए। इस Software टूल के माध्यम से आप मोबाइल फ़ोन को रिपेयरिंग करेंगे या मोबाइल फ़ोन में काम करेंगे। उसके बाद आपके पास होना चाहिए Software Dongal.
Software Dongal आते हैं, मैं आपको डोंगल दिखाता हूँ या इसके बॉक्स से मैं आपको दिखाता हूँ कि कैसे हमारे पास जो Software Dongal आते हैं उनको हम लोग कैसे यूज करते हैं, क्या यूज करने का तरीका होता है, तो उसके बारे में। तो इसका तो मैंने वीडियो आपको फ़िलहाल दिया हुआ है, और लेकिन आज मैं अभी आपको डोंगल दिखाता हूँ क्या क्या हमारे पास डोंगल है, क्या क्या टूल्स हैं जो हमारे पास होने चाहिए। जिन टूल्सों को यूज़ करेंगे उन टूल्स के माध्यम से हम मोबाइल फ़ोन के अंदर सॉफ्टवेयर के अंदर जो भी प्रॉब्लम आती है उन प्रॉब्लम को कैसे ठीक करेंगे, उसको रिपेयरिंग कैसे करेंगे, वो सब चीज़ों के बारे में हम लोग सीखेंगे। मैं एक आपको बताता हूँ कि मेरे पास बॉक्स है, उस बॉक्स के अंदर जितने भी सारे सॉफ्टवेयर हैं, सारे डोंगल हैं, सारे टूल हैं, सब चीज़ उसमें दिया हुआ है। मैं आपको टोटल एक एक करके आपको विजिबल करता हूँ, दिखाता हूँ कौन कौन से टूल की ज़रूरत पड़ती है। ये देखिए, ये सॉफ्टवेयर का बॉक्स आता है। इस सॉफ्टवेयर बॉक्स के अंदर जैसे सबसे पहली बात आपका यूएफआई, जिससे हम लोग आईसी के प्रोग्राम करते हैं। उसके बाद ये एमएमसी का एडाप्टर, जिससे हम लोग आईसीओ को रीड करते हैं। उसके बाद ये आपका जेड थ्री एक्स, फिर आपके पास सॉफ्टवेयर के लिए डोंगल, जिससे हम मोबाइल फ़ोन में unlocking करते हैं, मोबाइल फ़ोन में फ्लैशिंग करते हैं, यूएफआई लाइट। और जो ऐसे स्टूडेंट हैं जो नया डोंगल मंगाना चाहते हैं तो ये सॉफ्टवेयर के लिए डोंगल जो आप मंगाते हैं, जो हम आपको प्रोवाइड कराते हैं, जिनसे आप मोबाइल फ़ोन में unlocking फ्लैशिंग करते हैं। तो जो भी ऐसे स्टूडेंट हैं, अगर आप अपने सॉफ्टवेयर के लिए ऐसा डोंगल मंगाना चाहते हैं तो आप मंगा सकते हैं, ऑर्डर कर सकते हैं, ऑनलाइन ऑर्डर कर सकते हैं, और आपको डोंगल दो से तीन दिन के अंदर डिलीवर भी हो जाएगा। और अगर इसके बारे में बाकी आप वीडियो के माध्यम से इसके बारे में सब चीज़ तो आप सीखते रहते हैं, अगर देखेंगे तो इतने सारे सॉफ्टवेयर हैं जो आपको क्लास में आपको ट्रेनिंग मिलता ही मिलता है। और उसके बाद ये बहुत सारा ढेर सारा पेन ड्राइव, जिस पेन ड्राइव में सारे सॉफ्टवेयर हैं जिनको हम लोग रिपेयरिंग करते हैं। तो हमने आपको बताया कि हमारे सॉफ्टवेयर रिपेयरिंग करने के लिए क्या क्या हमारे पास बेसिक रिक्वायरमेंट होना चाहिए, और मैं एक बार दोबारा आपको समझा देता हूँ। सबसे पहली बात, सिस्टम अच्छा होना चाहिए, सिस्टम की कॉन्फ़िगरेशन आई थ्री होना चाहिए, थर्ड जनरेशन से ऊपर होना चाहिए, RAM होना चाहिए, चार जी बी RAM मिनिमम होना चाहिए, HARDISK होना चाहिए, दो सौ छप्पन जी बी या ढाई सौ जी बी से ऊपर HARDISK होना चाहिए, और एस एस डी लगा हो तो सुपर है, आपके लिए बहुत बेहतर है, एस एस डी होना चाहिए, Data Cable होनी चाहिए, नॉर्मल Data Cable होनी चाहिए, टाइप सी होना चाहिए, आईफोन होना चाहिए, उसके बाद बूट केबल होनी चाहिए। और अगर आपके पास Data Cable नहीं है तो आप बूट केबल का भी इस्तेमाल कर सकते हैं, बहुत अच्छी चीज़ है सॉफ्टवेयर रिपेयरिंग करने के लिए। और सॉफ्टवेयर करने के लिए हमारे पास सॉफ्टवेयर के टूल्स होने चाहिए जिनके माध्यम से आप मोबाइल फ़ोन में सॉफ्टवेयर रिपेयर करेंगे, जैसे क्यूसीफायर है, मीडियाटेक के लिए है, ओडिन है, इस तरह के जो फ्लैश टूल आते हैं उनका हम लोग यूज करते हैं। और उसके बाद आता है Software Dongal टूल, जो मैंने आपको दिखाया, ये सारे Software Dongal टूल होने चाहिए। तो आज दोस्तों मैंने आज की वीडियो में आपको बताया कि किस तरीके से हमारे पास जो भी मोबाइल फ़ोन आता है उस मोबाइल फ़ोन में यदि सॉफ्टवेयर संबंधित अगर कोई प्रॉब्लम आती है तो उसको हम लोग कैसे रिपेयर करेंगे और क्या-क्या हमारे पास रिक्वायरमेंट होनी चाहिए। अगर हमको सॉफ्टवेयर में मास्टर बनना है, सॉफ्टवेयर में अच्छा काम करना है, तो हमारे पास ये रिक्वायरमेंट का होना बहुत ज़रूरी है, बहुत कंपलसरी है, क्योंकि हम लोग इसी के माध्यम से काम करते हैं। क्योंकि कोई भी लड़ाई तभी लड़ी जा सकती है जब आपके पास औजार हों।
बिना औजार के तो सिर्फ ताली बजाया जा सकता है। तो क्या आप ताली बजाने में हैं कि आप औजार को यूज करने में हैं? तो ये जितने भी सारे सॉफ्टवेयर हैं इनको आप आसानी से यूज कर सकते हैं और इन टूल्स के माध्यम से मोबाइल फ़ोन की रिपेयरिंग कर सकते हैं और अपने आप को स्ट्रॉन्ग कर सकते हैं और एक अच्छी खासी इनकम जन को जनरेट कर सकते हैं। तो आज की वीडियो में दोस्तों मैंने आपको बताया कि किस तरीके से हमारे पास जो भी मोबाइल फ़ोन आते हैं उस मोबाइल फ़ोन के अंदर जो सॉफ्टवेयर टूल आते हैं या उनमें क्या-क्या रिक्वायरमेंट रहती हैं, क्या-क्या ज़रूरत की चीज़ें रहती हैं। तो भाई हम कोई भी काम करते हैं तो काम करने के लिए हमारे पास ये इन चीज़ों का होना बहुत ज़रूरी है। अब देखिए इतना तो मैंने आपको बता दिया, ये हमारे पास रिक्वायरमेंट हमको पूरे करना है। और एक और चीज़ आपको रिक्वायरमेंट पूरी करना है जिसको हम लोग बोलते हैं इंटरनेट। आपके पास एक अच्छा खासा हाई स्पीड का इंटरनेट होना चाहिए, क्योंकि इंटरनेट की स्पीड जितनी फास्ट होगी उतना बढ़िया काम करेगा। क्योंकि जितने भी सारे सॉफ्टवेयर होते हैं ये सारे सॉफ्टवेयर इंटरनेट के माध्यम से ही काम करते हैं या इंटरनेट के थ्रू काम करते हैं या इंटरनेट पर टोटली डिपेंड होते हैं। क्योंकि कोई भी सॉफ्टवेयर ऐसा नहीं होता कहीं दुकान पर मिलता हो कहीं कुछ हो, सब चीज़ें इंटरनेट से डाउनलोड होती हैं। इसमें से बहुत ऐसे लोग हैं जो ये भी गुमराह करते हैं कि अरे ये सॉफ्टवेयर हम देंगे, ये इतना सारा डाटा है, पाँच हज़ार, दस हज़ार, बीस हज़ार का डाटा है, ऐसा कोई कहानी बताते हैं। तो ऐसा भाई सारा कहानी फेक है, ऐसा कहीं कुछ नहीं है, किसी भी चीज़ का कोई पैसा नहीं लगता है। इंटरनेट ना मे-, मेरा है ना किसी के बाप का है, वो सबका है, तो कोई भी यूज कर सकता है। बस जिसके पास प्लान है, जिसके पास जितनी स्पीड है, जितना सुपर स्पीड है, उतना आसानी से आप यूज कर सकते हैं। बस इंटरनेट की सेटिंग्स होती हैं वो हमको इस क्लास के माध्यम से हमको सीखने को मिलता है। और अगर आप इन सब चीज़ों की ट्रेनिंग लेना चाहते हैं तो ट्रेनिंग भी ले सकते हैं और इन सब चीज़ों के बारे में समझ भी सकते हैं। तो आज की वीडियो में मैंने आपको बताया कि सॉफ्टवेयर रिपेयरिंग करने के लिए एक आदमी है, अगर वो सॉफ्टवेयर के लिए अच्छा काम करना चाहता है या सॉफ्टवेयर में महारत हासिल रखना चाहता है या सॉफ्टवेयर के बारे में, तो इन सब चीज़ों के बारे में स्टार्ट कर सकता है, इन सब चीज़ों के बारे में अपने आप को कलेक्ट करके अरेंज करके समझ सकता है। तो आज की वीडियो आपको कैसी लगी, आपको वीडियो में क्या सारी चीज़ें समझ में आई या क्या सारी चीज़ों के बारे में हेल्प मिला, तो कोई भी अगर प्रॉब्लम कोई भी दिक्कत रहती है तो आप इन सब चीज़ों के बारे में समझ सकते हैं। तो मैंने आपको वीडियो में आपको सब चीज़ समझाया हुआ है। तो वीडियो में आपको कैसा लगा, क्या सारी चीज़ें समझ में आई, या कोई भी चीज़ के बारे में अगर आपको हेल्प चाहिए <coughs> या कोई भी सजेशन चाहिए, कोई भी जानकारी चाहिए, तो हमारे नीचे हुए दिए हुए नंबर पर संपर्क कर सकते हैं। दूसरी बात क्या है कि अगर आप मोबाइल फ़ोन रिपेयरिंग की कंप्लीट ट्रेनिंग लेना चाहते हैं तो बेसिक लेवल से लेकर यदि एडवांस लेवल तक की कंप्लीट ट्रेनिंग लेना चाहते हैं तो आप ट्रेनिंग सेंटर को आप बेशक ज्वाइन कर सकते हैं। यहाँ पर ट्रेनिंग का मात्र 45 दिन का कोर्स है। 45 डेज के अंदर जितने भी सारे मोबाइल फ़ोन आते हैं, सारे मोबाइल फ़ोन को हार्डवेयर है, सॉफ्टवेयर है, बेसिक लेवल से लेकर एडवांस लेवल तक की कंप्लीट ट्रेनिंग आपको दी जाती है। ए से लेकर जेड तक सारे मोबाइल फ़ोन को रिपेयर करने का तरीका आपको सिखाया जाता है। थ्योरेटिकल एंड प्रैक्टिकल दोनों माध्यम से ट्रेनिंग मिलता है। एडवांस लेवल तक की पूरी कंप्लीट ट्रेनिंग मिलती है। ए से लेकर जेड तक सभी मोबाइल फ़ोन को रिपेयर करने का तरीका आपको सिखाया जाता है।
ऐसा कोई मोबाइल फ़ोन नहीं दुनिया जान का जो आपको रिपेयर करने का तरीका आपको न सिखाया जाएगा। तो आज की वीडियो में आपको क्या सारी चीज़ें सीखने को मिली, क्या हेल्प मिला, अगर कोई भी चीज़ के बारे में और इन्फॉर्मेशन चाहिए, कोई भी जानकारी चाहिए तो आप नीचे कमेंट पे मैसेज कर सकते हैं। और दूसरी बात क्या है, आज मैं कहना चाहता हूँ, एक हमारे पास झारखंड के हैं, उन्होंने दो बार तीन बार मैसेज किया है, मैं वीडियो के माध्यम से उनको कहना चाहता हूँ, आप लोग आप ज़रूर नोट करिएगा। आपने जैसे मुझे मैसेज किया कि सर क्या आपकी क्लास में एक ही माइक्रोस्कोप दिखता है, बिल्कुल सही कह रहे हैं, क्योंकि आप एक बच्चे का फ़ोटो देखेंगे तो एक बच्चे के पास एक ही माइक्रोस्कोप दिखेगा। कोई ऐसा तो है नहीं कि ब्रह्मा की तरह चार मुँह लिए बैठा है तो चार माइक्रोस्कोप यूज करेगा, एक ही तो यूज करेगा ना। दूसरी बात क्या है, आप माइक्रोस्कोप का क्या समझते हैं? माइक्रोस्कोप जो होता है वो आदमी को रिपेयरिंग करने में आपकी हेल्प करता है, रिपेयरिंग करने में मदद करता है। ये रिपेयरिंग करने में मदद करता है कि आप मोबाइल फ़ोन रिपेयरिंग करने में आपको कोई प्रॉब्लम तो नहीं आ रही है, कोई दिक्कत तो नहीं आ रही है, आईसी रिवॉल्व कर रहे हैं, कोई माइक्रो रिपेयरिंग कर रहे हैं, कुछ भी काम कर रहे हैं तो वहाँ पर आपकी मदद करता है। तो हमारे पास जो भी सारे स्टूडेंट सीखने के लिए आते हैं, जो भी रिपेयरिंग करने के लिए आते हैं, जो भी काम करने के लिए आते हैं, तो <clears throat> वो लोग बेशक माइक्रोस्कोप में काम करते हैं, माइक्रोस्कोप में वर्किंग करते हैं। हमने क्लास में अलग-अलग से बहुत सारे माइक्रोस्कोप रखे हुए हैं ताकि जो भी बच्चा जब भी रिपेयरिंग करता है, अपना सेटअप बनाता है, तो माइक्रोस्कोप को ले लेता है और लेने के बाद उसको क्लास में रिपेयरिंग करता है, उसको यूज करता है। मैं इस वीडियो के माध्यम से एंड में आपको दिखा भी दूंगा कि कैसे कैसे हमारे पास माइक्रोस्कोप हैं जो वीडियो के माध्यम से बच्चे रिपेयरिंग करते हैं और एक एक करके काम करते हैं, और पूरा सेटअप भी दिखाऊंगा माइक्रोस्कोप का कि कैसे काम करते हैं। क्लास में ऐसा रहता है कि जब सब चीज़ें एक ही जगह पर अगर टूल्स फैला दिए जाएंगे तो बच्चे बैठ करके अच्छी तरीके से काम नहीं कर सकते। तो उनको काम करने के लिए सामान का होना बहुत ज़रूरी है, लेकिन सामान का सही तरीके से, सूटेबल तरीके से होना बहुत ज़रूरी है, ये बहुत बड़ी मायने रखता है। तो और दोस्तों, मैंने आज आपको Software के बारे में आपको पूरा कंप्लीट आपको वीडियो दे रहा हुआ है, और Software के माध्यम से रिपेयरिंग कैसे किया जाएगा, किन किन चीज़ों को ज़रूरत पड़ेगा, रिक्वायरमेंट क्या है, ये रिक्वायरमेंट उन लोगों के लिए बहुत काम आती है जो बिल्कुल जीरो हैं, जो बिल्कुल जीरो हैं, Software के बारे में एस डब्ल्यू नहीं जानते, वो लोग आज Software में अच्छा काम करना चाहते हैं तो इन सारी रिक्वायरमेंट को जब फिल करेंगे तो अच्छी तरीके से काम कर पाएंगे और उनको काम करने में, रिपेयरिंग करने में किसी भी चीज़ को कोई परेशानी, कोई दिक्कत नहीं आएगा। ये मेरी तरफ से वादा है। और अगर आप यहाँ पर आकर के कंप्लीट ट्रेनिंग लेना चाहते हैं तो ट्रेनिंग सेंटर को बेशक आप ज्वाइन कर सकते हैं। और आज मैं कहना चाहता हूँ कि एक हमारे पास कॉल आया, उन्होंने फ़ोन किया और वो बाहर सऊदी के रहने वाले हैं, ये सऊदी में रहते हैं और रहने वाले तो फिर यार बनारस के हैं, हाँ बिहार के रहने वाले हैं, चंपारण के कहीं। उन्होंने मुझे ये बताया कि सर मैं हार्डवेयर का काम तो मैंने सीखा है, Software का भी काम सीखा है, लेकिन मुझे हार्डवेयर का तो कुछ समझ में आया, लेकिन Software के बारे में तो हमको बिल्कुल नहीं समझ में आया।
तो मैं सारा सब कुछ छोड़ छाड़ के मैं सऊदी आ गया। अब वहीं पर नौकरी करता हूँ, दो ढाई साल हो गया। और मैं आपकी वीडियो तो काफ़ी टाइम से देखता आ रहा हूँ, लेकिन बहुत सारा हेल्प मिलता है। लेकिन आपने जब Software के बारे में मुझे इतना सारा डिटेल से जब वीडियो डाला हुआ है तो मुझे इतना अच्छा लगा कि मुझे लगा कि यार Software का हमने नहीं सीखा, बड़ा गलती किया, क्यों ना हम भी भाई पूरा एक बार कंप्लीट Software का ट्रेनिंग ले लें। तो उन्होंने ऑनलाइन ट्रेनिंग के लिए प्रेफर किया कि सर मैं <coughs> ऑनलाइन ट्रेनिंग ले सकता हूँ। तो हमने कहा ठीक है, कोई दिक्कत नहीं, Software का ट्रेनिंग आप ऑनलाइन भी ले सकते हैं। तो उन्होंने ऑनलाइन ट्रेनिंग के लिए अपना ज्वाइन करने के लिए बात करी और अपना शायद कुछ दिन में ही अपना बैच को स्टार्ट कर लेंगे। तो इस तरीके से मेरे पास बहुत ऐसे स्टूडेंट हैं जो अपनी शॉप चला रहे हैं, मोबाइल फ़ोन रिपेयरिंग का काम कर रहे हैं। किसी भी तरीके की परेशानी, अगर कोई छोटी सी चीज़ सीखना चाहते हैं तो भी ट्रेनिंग ले सकते हैं, और अगर वो अपने आप को पूरा कंप्लीट ट्रेनिंग लेना चाहते हैं तो ट्रेनिंग ले सकते हैं। लेकिन इस बात के लिए मैं आपको कहना चाहूँगा, इस लाइन में Software का काम तो सीखा जा सकता है, लेकिन हार्डवेयर का काम ऐसा है जो बिल्कुल जीरो लेवल के आदमी है, जो बिल्कुल फ्रेशर लेवल के आदमी है, वो कभी भी मैं आपको बोलूँगा कि सर जी आप ऑनलाइन प्लेटफॉर्म पे ना जाएं, क्योंकि ये टोटली कोर्स प्रैक्टिकली है। और जब तक हैंड स्किल का काम है, जब तक आपका हैंड स्किल अच्छा नहीं होगा, आपको एक एक करके सर के सामने बैठ करके एक एक चीज़ों को नहीं सीखोगे, तब तक आप प्रॉपर तरीके से काम नहीं कर सकते। और प्रॉपर तरीके का काम करना है तो आपको समय देना पड़ेगा और एक एक करके सब चीज़ों के बारे में सीखना पड़ेगा, उनका प्रैक्टिकल करना पड़ेगा। तो आज की वीडियो में मैंने आपको बताया कि किस तरीके से Software की रिपेयरिंग करते हैं, Software के लिए क्या-क्या औजार चाहिए, क्या-क्या टूल्स चाहिए और क्या-क्या सामान चाहिए, तो सब चीज़ों के बारे में आप समझ सकते हैं। तो दोस्तों आज की वीडियो में बने रहने के लिए थैंक यू, और चैनल को शेयर, शेयर करें, सब्सक्राइब करें, और कोई भी प्रॉब्लम, कोई भी दिक्कत आती है तो हमारे नंबर पर संपर्क करें। और वीडियो में बने रहने के लिए थैंक यू दोस्तों।
Yeah.